हरियाणा में हार के बाद Congress के नेता सदमे में हैं। Rahul Gandhi से लेकर Congress के तमाम बड़े नेता इस भ्रम में थे कि हरियाणा में उनकी सरकार बनने वाली है, लेकिन हार के बाद अब Congress के नेता Rahul Gandhi की छवि बचाने के लिए ईवीएम और चुनाव प्रक्रिया पर सवाल उठा रहे हैं। एक बार फिर Rahul Gandhi की सियासी लॉन्चिंग फेल हो गई है। Rahul Gandhi ने हरियाणा में यात्रा भी निकाली थी, लेकिन उनकी यात्रा भी Congress के लिए काम नहीं आई और Congress धड़ाम से औंधे मुंह गिर गई। न ही Rahul Gandhi की फैक्ट्री वाली जलेबी काम आई और न ही उनके द्वारा BJP को लेकर की गई दुष्प्रचार Congress के लिए काम आई। लेकिन अब हार के बाद Rahul Gandhi बैकफुट पर आ गए हैं और अब विपक्षी इंडी गठबंधन के नेता भी Congress को खूब नसीहत दे रहे हैं। वहीं Congress द्वारा की गई एक गलती की वजह से लोग Rahul Gandhi पर तंज कस रहे हैं और मजाक बना रहे हैं। इस खबर में आगे आपको बताएंगे डिटेल में कि कैसे हार के बाद Rahul Gandhi सहम गए हैं और कैसे Congress के लिए बैटिंग करने वाले Rakesh Tikait की खुल गई है पोल। सब कुछ बताएंगे आपको आगे इस खबर में, तो बने रहिए हमारे साथ अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। दर्शकों, हरियाणा चुनाव परिणामों ने Congress को जबरदस्त झटका दिया है। Congress का अति आत्मविश्वास उन्हें ले डूबा। वहीं अब चुनाव हारने के बाद Congress को उसी का एक ट्वीट असहज कर रहा है। Congress की वजह से Rahul Gandhi मजाक के पात्र बन गए हैं। दर्शकों, आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले Rahul Gandhi ने एक रैली को संबोधित करते हुए कहा था कि जी मैं चाहता हूं कि हरियाणा के जलेबी विदेशों में और देश के कोने-कोने में जाए, लेकिन हरियाणा की जनता ने मिलकर Congress की जलेबी को ठंडी कर दिया और समझा दिया कि भाई जलेबी तो गर्म और करारी ही अच्छी लगती है। लेकिन जैसे ही सुबह परिणाम आने शुरू हुए और शुरुआती रुझान में कुछ देर के लिए Congress आगे हुई तो अति उत्साह में ट्वीट कर Congress ने Rahul Gandhi को फंसा दिया। Congress के उस ट्वीट की वजह से Rahul Gandhi और Congress को लेने के देने पर गए हैं। Congress एकदम असहज स्थिति में आ गई है। दरअसल चुनावी परिणाम आने शुरू हुए तो शुरुआती रुझान देख Congress ने एक ट्वीट किया और लिखा कि राम राम हरियाणा, जलेबी दिवस की शुभकामनाएं। लेकिन अति उत्साह में किया गया ये ट्वीट Congress की गले की फांस बन गया है, क्योंकि Congress के ज्ञानियों ने शुरुआती रुझानों को ही अंतिम परिणाम मानकर ट्वीट कर दिया। जिस तरह का माहौल भूपेंद्र हुड्डा के घर था उसको देखकर तो लगा कि बस हुड्डा साहब अब मुख्यमंत्री बन ही गए हैं, लेकिन जैसे ही रुझान परिणाम में बदलने शुरू हुए Congress की होश पाख्ता हो गए और सब जलेबी को ही छुपाने लगे। पहले Congress के नेता PM Modi को जलेबी भेज रहे थे, अपने हाथों में जलेबी लेकर एक दूसरे को खिला रहे थे, लेकिन अब हारने के बाद जलेबी पर बात करने से भी भाग रहे हैं। लेकिन जीत के बाद BJP के नेता खुद अपने हाथों से जलेबी बना रहे थे और एक दूसरे को जलेबी खिला रहे थे। वहीं शुरुआती रुझान देख जलेबी को लेकर Congress द्वारा तीर तो सोशल मीडिया पर चल चुका था, तो जनता कैसे पीछे रहती। जनता ने भी मजे लेने शुरू कर दिए और काफी मजेदार ट्वीट्स किए। बताते हैं आपको आगे।
दरअसल Congress के ट्वीट पर जवाब देते हुए एक यूजर ने लिखा है कि हरियाणा की जनता जनार्दन का बहुत बहुत आभार और धन्यवाद। वैसे जलेबी की कंपनी ज्यादा काम नहीं आई, हरियाणा की जनता जनार्दन को मेरा राम राम पहुंचे। तो वहीं एक दूसरे यूजर ने लिखा है कि आज के नतीजे का एक ही संदेश है, भारत प्यार और जलेबी का देश है, नफरत और करवाहट का नहीं। वो दिन दूर नहीं जब नफरत और नफरत के फेरी वालों दोनों को अपना अपना बैग उठाकर पतली गली से भागना होगा। वहीं पूजा नाम के एक यूजर ने Rahul Gandhi की एक तस्वीर शेयर कर लिखा है कि जलेबी का बीज ढूंढते भाजपा के स्टार प्रचारक। वहीं एक यूजर ने लिखा है कि राम राम, फैक्ट्री वाली जलेबी का स्वाद आया क्या। वहीं एक यूजर ने लिखा है कि Congress की जलेबी की फैक्ट्री तो लगने से पहले ही ध्वस्त हो गई। दर्शकों को समझने की जरूरत है कि Congress की ये हालत इसलिए हुई है क्योंकि उन्हें लगा कि हम तो एक तरफा जीत रहे हैं, लेकिन सच तो ये है कि जनता को लगा कि कहीं ये हमारा हाल हिमाचल प्रदेश वाला न कर दे कि ओल्ड पेंशन स्कीम तो दूर की बात है, जो सैलरी आ रही है वो भी न रुक जाए। हरियाणा की जनता इस बार Congress की जाल में नहीं फंसी। हरियाणा को Modi की गारंटी पर ही भरोसा है, इसलिए BJP को जनता ने तीसरी बार सिंहासन पर बिठा दिया है। हरियाणा में Congress की हार के बाद Rakesh Tikait भी परेशान हैं, लेकिन Rakesh Tikait अब एक्सपोज हो गए हैं कि हरियाणा के किसान उनके साथ नहीं हैं। Rakesh Tikait हरियाणा के किसानों को लेकर अफवाह फैला रहे थे कि किसान BJP के खिलाफ हैं, लेकिन अब उनकी पोल खुल गई है। Rakesh Tikait की दाल अब नहीं गल रही है। यूपी में भी Rakesh Tikait के झांसे में लोग नहीं आए थे और अब हरियाणा के लोग भी Rakesh Tikait के जाल में नहीं फंसे हैं। लेकिन अब हरियाणा में BJP की जबरदस्त जीत के बाद Rakesh Tikait बैकफुट पर है और तिलमिलाकर विवादित बयान दे रहे हैं। दरअसल हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद जारी एग्जिट पोल को देख Rakesh Tikait खुश हो रहे थे। एग्जिट पोल पर प्रतिक्रिया देते हुए Rakesh Tikait ने कहा था कि हरियाणा में सरकार निपट गई, हार गई। Rakesh Tikait ने कहा था कि वर्तमान में किसानों की फसलों को लूटा जा रहा है और उनकी जमीनों पर भी खतरा मंडरा रहा है। लेकिन अब BJP की जीत के बाद Rakesh Tikait ने BJP की सफलता पर सवाल उठाए हैं। Rakesh Tikait ने कहा है कि जितनी सीटें BJP को मिल रही है उतनी उम्मीद किसी को नहीं थी। जनता तो BJP को वोट नहीं दे रही है, तो फिर ये सीटें कहां से आ रही हैं? ये गणित का सवाल है। Rakesh Tikait ने आगे कहा कि BJP अपने विरोधियों को अलग-अलग लड़वाकर चुनावी खेल खेलती है, जिससे परिणाम उनके इच्छानुसार आते हैं। उन्होंने बताया कि हरियाणा में किसान आंदोलन के दौरान सबसे अधिक लाठियां चली, कई किसानों ने अपनी जान गंवाई, उनकी शहादत हुई। इसके बाद भी रिजल्ट इस तरह के आते हैं। Rakesh Tikait ने कहा कि प्रदेश में बेरोजगारी किसानों और मजदूरों की समस्या है, लेकिन फिर भी BJP के लिए सीटें आ रही हैं। ये हमारी समझ से परे है। यही पूरी तरह से राजनीतिक गणित है।
और उन्होंने चेतावनी दी कि BJP चुनाव को किसान बनाम अन्न के रूप में खेल रही है, जिससे एक बड़ा खेल चल रहा है। ये बड़ा घपला है। यदि जनता वोट नहीं दे रही है तो फिर ये वोट कहां से आ रहे हैं? ये एक गंभीर प्रश्न है। Rakesh Tikait ने कहा कि हमें समझ नहीं आ रहा है कि हरियाणा की जनता BJP से इतनी नाराज थी, फिर भी उसी की सरकार बन रही है। पता नहीं ये कैसे हो जाता है। हमें नहीं लग रहा है कि BJP को जनता ने मौका दिया है। कुछ न कुछ इसमें घालमेल जरूर है। सरकार कैसे बनाने हैं, इसके लिए हर संभव तरीके केंद्र सरकार को पता है। लोगों को कैसे तोड़कर सरकार बनानी है, ये गणित इस सरकार को अच्छी तरह आता है। वहीं विवादित बयान देते हुए Rakesh Tikait ने कहा है कि इतनी नाराजगी के बाद भी यदि BJP की सरकार बनती है तो देश गड्ढे में जाएगा और देश पूरा का पूरा बिकेगा। Rakesh Tikait को भी उम्मीद थी कि हरियाणा में Congress की सरकार बनेगी। टिकैत ने खुले तौर पर भले ही Congress के लिए वोट नहीं मांगा, लेकिन अंदर खाने कहीं ना कहीं वो Congress को समर्थन दे रहे थे। यही कारण है कि हरियाणा में जब BJP की जीत हुई तो Rakesh Tikait भड़क उठे और विवादित बयान दे दिया। लेकिन अब Rakesh Tikait देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं कि कैसे वो Congress के लिए बैटिंग करते हैं। उन्हें सिर्फ Congress और विपक्ष की जीत से मतलब है। वो किसानों के नाम पर विपक्ष के लिए सियासी पिच तैयार करने का काम करते हैं। लेकिन हरियाणा के लोगों ने Congress के साथ Rakesh Tikait के मंसूबों पर भी पानी फेर दिया है। Congress नेता Rahul Gandhi अब देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं। हरियाणा में चुनाव प्रचार के दौरान Rahul Gandhi BJP पर खूब आरोप लगा रहे थे, लेकिन हरियाणा के लोगों ने Rahul Gandhi को बता दिया है कि उन्हें सिर्फ अपने लोकप्रिय प्रधानमंत्री पर ही भरोसा है। Rahul Gandhi लाख अफवाह फैला ले, विदेश में जाकर भारत के लोकतंत्र को बदनाम करें, लेकिन उनकी दाल गलने वाली नहीं है। लेकिन Congress की हार के बाद Rahul Gandhi के करीबी नेता Jairam Ramesh से लेकर पवन खेड़ा सब चुनाव आयोग और ईवीएम पर ठीकरा फोड़कर Rahul Gandhi को बचाना चाहते हैं। Congress की हार के बाद BJP कह रही है कि Rahul Gandhi की लॉन्चिंग नहीं होने वाली है। ऐसे में Rahul Gandhi की इज्जत बचाने के लिए Congress नेता ईवीएम और चुनाव आयोग का सहारा ले रहे हैं, लेकिन Kumari Selja और Congress के दूसरे नेता Congress को आईना दिखा रहे हैं। दर्शकों, 5 अक्टूबर को वोटिंग के बाद आए लगभग सभी एग्जिट पोल में Congress की जबरदस्त जीत का दावा किया गया था, जिसके बाद से ही Congress के नेता जोश में थे। लेकिन अब वो तिलमिलाए हुए हैं और कह रहे हैं कि हम इसे स्वीकार नहीं कर सकते हैं। अपनी हार से नाराज Congress ने कहा है कि ये सिस्टम की जीत है और लोकतंत्र की हार है। हरियाणा में चुनाव परिणाम आने से ठीक दो दिन पहले ही दिल्ली में Kumari Selja और Bhupendra Singh Hooda दोनों डेरा डाले बैठे थे। दोनों में से कोई भी चुनाव नतीजों के साथ सीएम पद को लेकर अपनी दावेदारी ठोकने में देर करने के मूड में नहीं थे।
हालांकि अब हार के बाद Congress के नेता सदमे में हैं। दरअसल हरियाणा चुनाव के बाद एग्जिट पोल देख खुशी से झूम रहे Congress के नेताओं को बड़ा झटका लगा है। जनादेश सामने आया तो Congress की जीत के जश्न को लेकर हुई सारी तैयारी धरी की धरी रह गई। BJP ने इस चुनाव में हैट्रिक लगाई और पार्टी अब तीसरी बार सरकार बनाने जा रही है। वहीं हार के बाद Congress महासचिव Jairam Ramesh ने कहा है कि मौजूदा हालात में हरियाणा के परिणाम को स्वीकार नहीं किया जा सकता है। साथ ही कहा कि हरियाणा का अध्याय अभी खत्म नहीं हुआ है। उन्होंने दावा किया है कि हमसे जीत छीनी गई है। आज जो नतीजे आए हैं वो जमीनी हकीकत के अनुसार नहीं है। Jairam Ramesh का कहना है कि यह परिणाम लोक भावना के खिलाफ है। इसके अलावा चुनाव आयोग की वेबसाइट पर देरी से आ रहे आंकड़े को लेकर भी Congress नेता Jairam Ramesh ने शिकायत की थी। वहीं Congress नेता पवन खेड़ा ने कहा है कि नतीजे पूरी तरह से अप्रत्याशित हैं और हम कहेंगे कि ये अस्वीकार्य है। Rahul Gandhi के करीबी नेता Jairam Ramesh, पवन खेड़ा और Bhupendra Singh Hooda द्वारा चुनाव आयोग और ईवीएम पर ठीकरा फोड़ा जा रहा है, लेकिन Kumari Selja ने उन्हें आईना दिखाने का काम किया है। Congress के प्रदर्शन पर सांसद और सीएम पद की प्रबल दावेदार Kumari Selja ने कहा है कि कहां तो हम 60 सीटों की बात कर रहे थे और कहां हम जीत के लिए जूझ रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि Congress कार्यकर्ताओं की निराशा से दुखी हूं। मुझे यकीन है कि पार्टी आलाकमान हार के कारणों का आकलन करेगा। उन्होंने आगे कहा कि बहुत कुछ होते हुए सारी चीजें ढकते हुए चुनाव लड़ा, आज कहना अच्छा नहीं लगेगा, आगे के लिए देखना होगा। कार्यकर्ता निराश हुए हैं, हताश नहीं है। हाईकमान को यह देखना होगा कि कहां कमियां हैं, क्यों कमियां हैं, कौन लोग हैं जो जिम्मेदार हैं, सब देखना होगा। Kumari Selja ने यह भी कहा है कि ये सच है कि मैं चुनाव लड़ना चाहती थी। वहीं Congress नेत्री और पार्टी के राष्ट्रीय सचिव सुभाषिनी शरद यादव ने हरियाणा चुनाव के हैशटैग के साथ एक ट्वीट किया है। इस ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि बहुजन को साथ लेकर चलना पड़ेगा, शुरुआत और अंत यही है। सुभाषिनी शरद यादव दिवंगत समाजवादी नेता शरद यादव की बेटी है। उन्होंने 2020 में Congress ज्वाइन की थी। वो Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी वाड्रा की करीबी मानी जाती है। दर्शकों, Jairam Ramesh और पवन खेड़ा जैसे Rahul Gandhi के करीबी नेता राहुल की छवि बचाने के लिए ईवीएम और चुनाव आयोग पर ठीकरा फोड़कर देश की संवैधानिक संस्थाओं पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन उन्हें समझना चाहिए कि खराबी ईवीएम में नहीं है, उनके नेतृत्व में ही दम नहीं है। Congress नेता Rahul Gandhi ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि वो राजनीति के लिए अभी मैच्योर नहीं हुए हैं। Rahul Gandhi को उनके सलाहकार जो पट्टी पढ़ा देते हैं उसी को सच मानकर वो जोश में आ जाते हैं और होश खो देते हैं। चुनाव प्रचार के दौरान Rahul Gandhi ऐसे दिखा रहे थे जैसे वो देश के प्रधानमंत्री हैं।
उनसे बड़ा कोई नहीं है। हरियाणा में चुनाव प्रचार के दौरान Rahul Gandhi काफी जोश में थे और उनके बयान से अहंकार की बू आ रही थी, लेकिन हरियाणा हारने के बाद अब Rahul Gandhi नर्वस दिख रहे हैं और वो जो कर रहे हैं उससे वो एक्सपोज हो गए हैं और लोग उन पर हंस रहे हैं कि Rahul Gandhi को क्या हो गया है। Rahul Gandhi ने इस बार भी खुद ही देश को बता दिया है कि वो अभी भारतीय राजनीति के लिए परिपक्व नहीं है। पहले तो हरियाणा में हार के बाद नतीजों के दिन Rahul Gandhi कुछ नहीं बोल पाए और जब इंडी गठबंधन के बड़े नेताओं ने आईना दिखाया तब जाकर Rahul Gandhi की अगले दिन नींद खुली। लेकिन इस बार भी Rahul Gandhi ने अपनी पोल खुलवा ली है। दर्शकों, हरियाणा के भीतर Congress को करारी शिकस्त मिली है और जम्मू कश्मीर में नेशनल कॉन्फ्रेंस के सहारे पार्टी सत्ता में पहुंची है, लेकिन जम्मू कश्मीर में पार्टी को सिर्फ छह सीटें ही मिली है। Congress अपने दम पर कहीं भी सरकार बनाने में नाकाबिल हो गई है। Congress की हालत ऐसी हो गई है कि वो एक जगह से साफ होती है तो कई दशकों तक सरकार में वहां वापस नहीं आ पाती है। Congress का हाल ऐसा हो गया है कि हर राज्य में उसे बैसाखी की जरूरत पड़ रही है। वो जिसके साथ रहती है उसी को निगल या खत्म कर देती है। ऐसे में Congress की हरियाणा में हार के बाद इंडी गठबंधन के बड़े नेता उन्हें कटघरे में खड़े कर रहे हैं। सबसे पहले Arvind Kejriwal ने Congress पर निशाना साधा और कहा कि ओवर कॉन्फिडेंस ठीक नहीं है। उसके बाद Sanjay Raut से लेकर संजय सिंह और लेफ्ट के तमाम नेताओं ने Rahul Gandhi और Congress को आईना दिखाने का काम किया कि उन्हें अपने आप को बॉस नहीं समझना चाहिए और दूसरी विपक्षी पार्टियों को भी साथ लेकर चलना चाहिए। वहीं हार के बाद इंडी गठबंधन के नेताओं और BJP के निशाने पर आने के बाद Rahul Gandhi ने सोशल मीडिया पर अपनी बात रखी है। लेकिन Rahul Gandhi ने जो कहा है उससे लोग ये कह रहे हैं कि Rahul Gandhi उस बच्चे की तरह बर्ताव कर रहे हैं जो किसी खेल में हारने लगता है तो खेल को बीच में ही छोड़कर भाग जाता है, लेकिन जब जीत रहा होता है तब बड़े ही मजे से खेलता रहता है। हरियाणा में हार के काफी देर बाद चुप्पी तोड़ते हुए Rahul Gandhi ने एक्स पर लिखा कि जम्मू कश्मीर के लोगों का तहे दिल से शुक्रिया। प्रदेश में इंडिया की जीत संविधान की जीत है, लोकतांत्रिक स्वाभिमान की जीत है। वहीं हरियाणा को लेकर Rahul Gandhi ने लिखा है कि हम हरियाणा के अप्रत्याशित नतीजे का विश्लेषण कर रहे हैं। अनेक विधानसभा क्षेत्रों से आ रही शिकायतों से चुनाव आयोग को अवगत कराएंगे। सभी हरियाणा वासियों को उनके समर्थन और हमारे बब्बर शेर कार्यकर्ताओं को उनके अथक परिश्रम के लिए दिल से धन्यवाद। हक का सामाजिक और आर्थिक न्याय का सच्चाई का यह संघर्ष जारी रखेंगे, आपकी आवाज बुलंद करते रहेंगे। दर्शकों, जम्मू कश्मीर में जहां विपक्षी गठबंधन की जीत हुई है वहां ईवीएम ठीक है, वहां लोकतंत्र की जीत हुई है। लेकिन हरियाणा में जहां Congress की हार हुई है वहां ईवीएम खराब हो जाता है। Rahul Gandhi के बयान से साफ है कि हार के बाद वो नर्वस हैं और अपनी हार को छुपाने के लिए ईवीएम पर ठीकरा फोड़ रहे हैं। वहीं Rahul Gandhi के पोस्ट पर रिप्लाई करते हुए एक यूजर ने लिखा है कि हरियाणा के नतीजे अप्रत्याशित कैसे हैं सर। हरियाणा में Congress को लगभग 40 परसेंट वोट मिले हैं। जम्मू कश्मीर में इंडी गठबंधन जीत गया तो लोकतंत्र और संविधान की जीत है। हरियाणा में इंडी गठबंधन हार गया तो लोकतंत्र और संविधान की हार है। संविधान और लोकतंत्र की जीत का मतलब सिर्फ Congress की जीत नहीं हो सकता ना।
दर्शकों, लोकसभा चुनाव के बाद से ही Rahul Gandhi को लग रहा था कि लोग उनके झांसे में आ जा रहे हैं, लेकिन अब Rahul Gandhi समझ गए हैं कि अब उनकी दाल गलने वाली नहीं है। उनकी असलियत लोगों के सामने आ गई है। यही वजह है कि उन्होंने फिर से ईवीएम और चुनाव आयोग का राग अलापना शुरू कर दिया है। वहीं चुनाव आयोग ने भी Congress को करारा जवाब दिया है। Congress अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को लिखी चिट्ठी में चुनाव आयोग ने उनके बयान पर आपत्ति जताई है। चुनाव आयोग ने Congress के नेताओं के हरियाणा के नतीजे अस्वीकार वाले बयान को देश की समृद्ध लोकतांत्रिक विरासत में अनसुना करार दिया और कहा कि ये अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वैध हिस्सा नहीं है। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।